हलो गाईज वेल्कम डेस्टी आफ फीचर एजूकेशन यूट्यूप चैनल आज की सब वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो ये डिरेक्टर हेल्थ सर्वेसिस हिमाचल प्रादेश के दोरा प्रैस नोट चारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि स्टाफ नर्सिस के बैच वाइस बेसिस पे काउंसलिंग जो है कंड़क्ट की जाएगी 6 सितंबर 2021 सुभा 9 बजे तो इसमें बताया साथ में ये भी गया है कि कौन से बैच के लिए यहां पे जो कंड़क्ट होने वाली है सारी वीडियो को अन तक पूरा देखिए बात करते हैं batch wise basis पे कौन सी category के लिए कौन से batch तक यहाँ पे counseling conduct होगी और इसमें साथ में ये भी बताया गया है कि जिन्होंने जो time period रखा गया था application form submit करने के लिए उस time period के अंदर अपने application form submit किया थे different categories में up to जो mentioned batch था उस batch के लिए अगर उनको call letter receive नहीं होते हैं तब भी व लिए 16 vacancies हैं जिसके लिए batch लिया जाएगा 12-2010 तक जनरल EWS के लिए 5 vacancies batch लिया जाएगा 12-2010 तक जनरल ward of freedom fighter के लिए 1 vacancy इनके लिए batch up to 12-2014 इसके बाद है category SC 6 vacancies इनके लिए batch लिया जाएगा up to 12-2010 इसके बाद है SC IRDP 2 vacancies up to 12-2012 OBC 5 vacancies up to 12-2010 OBC IRDP 2 vacancies up to 12-2010 ST 1 vacancy up to 12-2010 तो ये batch हैं जहां तक जो हैं ये vacancies के लिए counseling conduct होगी total है 38 vacancies अब district wise बात करें तो बिलासपुर और चमबा के लिए counseling होगी 6 सितंबर 2021 हमिर्पुर कुलू के लिए 7 सितंबर को कांगडा की 8 सितंबर मंडी की 9 सितंबर और शिमला सिरमौर सोलन लाहौल और उना के लिए होगी 10 सितंबर 2021 को तो यह तक है इस आज की सब वीडियो में अगर आप information अच्छे लगी हो तो वीडियो को like से रूट करें शेयर करें दोस्तों के साथ और इस तरह की updates आगे भी पाने के लिए channel को आज ही subscribe कर लें और bell icon भी प्रेस कर दें thank you guys for watching this video मिलते हैं से तरह की next videos में